नमस्कार दोस्तों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एक विशेष जानकारी आप लोगों को देनी थी। जैसा कि आप लोग स्वयं देख रहे हैं कि रिजवान अंसारी ने भी कह दिया है कि इस हफ्ते, इस सप्ताह फैसला आ सकता है। रिजवान अंसारी जो शिक्षा मित्रों के नेता हैं, उन्होंने कहा है कि इस हफ्ते फैसला आ सकता है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, PCS Pathshala, PCS Pathshala मतलब हमारा चैनल, आपका चैनल, इसने शुरुआती समय से ही बोल दिया था। सबसे पहले, सबसे पहले PCS Pathshala ने कहा था कि फैसला मार्च लास्ट में आ जाएगा, सबसे पहले कहा था। जब मैं चैम्बर में वरिष्ठ अधिवक्ता से मुलाकात किया था, तभी यह बात कही गई कि मार्च लास्ट तक फैसला आ सकता है, क्योंकि जो जजमेंट होता है, जो आर्डर होता है, वह पूरी तरह से लिखा जा चुका है। और उसके बाद भी मैं कहता रहा हूँ कि लास्ट मार्च तक आ जाएगा। फिर जब हम बोल दिए थे तो फिर हमारे ही न्यूज़ को बहुत से लोगों ने कहा बाद में कि लास्ट मार्च तक आ जाएगा, लेकिन सबसे पहले PCS Pathshala ने बताया था कि लास्ट मार्च तक, लास्ट मार्च तक फैसला आ जाएगा। तो यह जानकारी PCS Pathshala ने सबसे पहले दी थी। अब आप, आप, अब आप आज ही देखिए कि रिजवान अंसारी ने भी कह दिया है कि इस हफ्ते फैसला आ सकता है, निर्णय आ सकता है। और रिजवान अंसारी ने अपने फेसबुक पेज पर बहुत लंबा चौड़ा बधाई संदेश लिखा था कि लास्ट मार्च तक फैसला आ सकता है। जो इंतज़ार की घड़ी थी, जो इंतज़ार के पल, पल थे, प्रतीक्षा के पल थे, वो पूरी तरह से समाप्त होने वाले हैं। मान कर चलिए आज 24 तारीख है, तो मान कर आज 25 तारीख है, मान कर चलिए आज 25 तारीख है, तो लास्ट मार्च तक फैसला आ जाएगा पूरी तरह से। और यह बात मैं आप लोगों को आश्वस्त करता हूँ। और मैं इसमें ज़्यादा, ज़्यादा अच्छी तरह से मैं इसको पता किया था और मैं आप ही लोगों के लिए पीएनपी अध्यक्ष से मुलाकात किया था। मैं आर्डर के विषय में ही जानकारी प्राप्त करने के लिए चैम्बर में मुलाकात किया था, फिर उसके बाद मुलाकातें हुई। तो यही जानकारी मिली थी कि लास्ट मार्च तक फैसला आ जाएगा, मतलब 31 मार्च तक। और आज देखिए शिक्षा मित्रों के वकील, शिक्षा मित्रों, मित्रों के जो नेता हैं रिजवान अंसारी, इन्होंने भी कह दिया है कि फैसला आ जाएगा। तो आप लोग पूरी तरह से, आप पूरी तरह से आप मस्त रहिए, आप लोग एकदम मस्त रहिए, आनंदित रहिए, कोई चिंता की बात नहीं है। अब लास्ट मार्च तक फैसला आ जाएगा। जो भी प्रतीक्षा के जो प्रतीक्षा की जो घड़ी थी वो पूरी तरह से समाप्त होने वाली है।
लास्ट मार्च तक फैसला आ जाएगा तो उसके बाद कुछ करना नहीं है। मान लीजिए चुनाव है, चुनाव बीत जाएगा, चुनाव बीतने के बाद विज्ञापन निकाले जाएँगे और विज्ञापन निकलने के बाद धड़ल्ले से भर्ती हो जाएगी, कोई चिंता की बात नहीं है। दोस्तों, जो सबसे पहले आप लोगों को यह बता दूँ कि फैसला ज़्यादा उम्मीद है कि कटाफ के पक्ष में ही आएगा और कटाफ के पक्ष में अगर फैसला आता है तो अगर पहली बात तो सुनिए, फैसला आएगा, फिर संशोधित आंसर की आएगी, रिजल्ट आएगा, तो यह सब काम तो चुनाव के पहले ही हो जाएगा, लेकिन चुनाव के बाद ही विज्ञापन निकाले जा सकते हैं। विज्ञापन इधर नहीं निकलेगा, चुनाव के बाद ही निकलेगा। और अगर विज्ञापन निकाले जाएँगे चुनाव के बाद तो मान कर चलिए कि जितने भी लोग कटाफ के पार हैं सबकी नियुक्ति हो जाएगी, कोई चिंता की बात नहीं है। और अभी दो विषयों के एलटी के रिजल्ट निकले हैं, भगवान ने चाहा तो बहुत जल्दी बाकी विषयों का रिजल्ट निकल जाएगा हफ्ते दो हफ्ते में। तो इस तरह से मान लीजिए अवसर बहुत अच्छा है, जितने भी लोग कटाफ को पार किए हैं सबका लग जाएगा, कोई चिंता की बात नहीं है। और एक बंदे ने कमेंट किया था कि आप कैसे कह सकते हैं बासठ जनरल वालों का हो सकता है, मतलब जनरल में जिनका बासठ गुणांक है उनका भी हो सकता है। देखिए गुणांक का कोई महत्व नहीं है, मैं पहली बात बता दूँ, गुणांक का कोई महत्व नहीं है। इसलिए महत्व नहीं है क्योंकि जब कैंडिडेट ही नहीं है उतनी तो महत्व क्यों रहेगा गुणांक का। जिसने भी कटाफ को पार किया है वो पूरी तरह से सेफ है, उनकी नौकरी रखी हुई है, नौकरी मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी, डंके की चोट चोट पे मिलेगी, बस देरी हो रही है। तो आप पूरी तरह से निश्चिंत हो जाइए, कोई चिंता की बात नहीं है। मार्च लास्ट तक फैसला आ जाएगा पूरी तरह से। आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा जितने भी ग्रुप में है, क्योंकि यह बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ मैं दे रहा हूँ, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ मैं आप लोगों को। और अब तक मैं कह रहा था तो आप लोग को विश्वास नहीं हो रहा था, जबकि सबसे पहले मैं बोला हूँ बहुत, और सबसे पहले मैं हमने कहा था कि लास्ट मार्च तक फैसला आ जाएगा। यह जानकारी मेरी थी, सबसे पहले मेरी जानकारी थी ये। और अब अब आज खुद देखिए रिजवान अंसारी जी ने भी कह दिया है कि हफ्ते इस हफ्ते आ जाएगा फैसला। फिर उसके बाद बहुत सारे यूट्यूब चैनल वाले हैं, अब तो मैं नाम भी नहीं लेना चाहता यार, क्योंकि बहुत से लोग कहते हैं कि आप दूसरे चैनल की शिकायत करते हैं। शिकायत नहीं कर रहा हूँ, जब वो हमारे न्यूज़ की कॉपी कर रहे हैं, पहले तो नहीं कुछ बोलते हैं, जो मैं बोलता हूँ उसके बाद वो कॉपी करने लगते हैं, पहले ही बोला करें ना, तो वही बात है। तो आप सबसे बड़ी बात है कि आप लोगों आप लोग पूरी तरह से आनंदित रहिए, खुशी रहिए और लास्ट मार्च तक फैसला आ जाएगा, कोई चिंता की बात नहीं है। चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइएगा और इसे शेयर कर कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, बस धन्यवाद।